Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech programming channel. Guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं JavaScript के अंदर Conditional Statements कौन कौन से हैं। उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि Conditional Statements क्या है, ताकि आपको दोनों चीज़ें क्लियर रहे कि Conditional Statements क्या है और कौन कौन से हैं। इस वीडियो में हम लोग थियोरेटिकल पोर्शन कवर करेंगे, यानी हम सिर्फ समझेंगे, सिंटेक्स समझेंगे, कंसेप्ट समझेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ व्हाट आर Conditional Statements. तो guys conditional statement programming language के वो स्टेटमेंट्स होते हैं जो programming लैंग्वेज का यानी प्रोग्राम का फ्लो चेंज करने के लिए यूज किए जाते हैं। फ्लो चेंज करने का मतलब होता है कि आप एक पॉइंट पर आकर आप रुक जाते हो और फिर आपको डिसाइड करना होता है कि अब क्या काम करना चाहिए। तो उस केस में प्रोग्राम का फ्लो चेंज करवाना चाहिए। प्रोग्राम का फ्लो चेंज कैसे करवाना चाहिए? programming लैंग्वेज के अंदर प्रोग्राम का फ्लो चेंज करने के लिए हम यूज करेंगे Conditional Statements का। तो ये क्या करेंगे, ये किसी पोजीशन पर जाके कोई कंडीशन चेक करेंगे। सपोज आप एक वोट करने के लिए जा रहे हो, आप वोट करने के लिए अपनी एज एंटर करते हो और उस उस पोजीशन पे कंडीशन क्या है कि आपकी एज जो है वो 18 से ज़्यादा हो, नहीं होता है तो मना कर देना है, अगर होता है तो वोट करने देना है। तो ये क्या हो गया, एक कंडीशन हो गया। और इस केस में फ्लो चेंज हो रहा है। हम अगर रियल लाइफ की भी बात करें तो एक फ्लो चेंज हो रहा है, करने देना है या नहीं करने देना है। तो यही के यही फ्लो हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं हमारे प्रोग्राम के अंदर, programming लैंग्वेज के अंदर, यूजिंग द Conditional Statements. तो programming लैंग्वेज का फ्लो यूज चेंज करने के लिए यूज किए जाते हैं। दो पॉसिबल केसेस होते हैं इसके अंदर, जैसे मैंने अभी आपको बताया, दो पॉसिबल केसेस में क्या क्या होता है, ट्रू और फॉल्स, होगा या नहीं होगा, यही केसेस हो सकते हैं। इसके अलावा कोई केसेस नहीं होते। जैसे या तो एज 18 साल या उससे ऊपर होगी या नहीं होगी, ऐसा नहीं हो सकता है भी और नहीं भी है, दोनों कंडीशन नहीं हो सकती। तो हो या ना हो, यानी ट्रू और फॉल्स, यही हो सकता है। तो आप एक डायग्राम के जैसे समझ सकते हैं, यहाँ से एक कंडीशन यहाँ पर चेक होगी और कंडीशन चेक होने के बाद ये क्या करेगा, अगर कंडीशन फॉल्स होती है तो इधर नीचे आ जाएगा, वरना सीधा की सीधा अगले कोड पर आ जाएगा। तो ये हम लोग अपने लॉजिक के अकॉर्डिंग इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अब बात करते हैं types of conditional statements in JavaScript की। तो सबसे पहला जो टाइप ऑफ Conditional Statement है वो है इफ। इफ के अंदर क्या होता है कि आप चेक करते हो, सिंपली आप चेक करते हो कि क्या ये चीज हो रही है कि नहीं। तो इफ में आप क्या चेक करोगे कि क्या ये चीज है या नहीं है, बस इतना सा। उसके एल्स पोर्शन में आप कुछ नहीं चेक करते। जैसे अगर मैं बात करूं आपसे कि अगर कोई कंडीशन ट्रू हो तो मुझे काम करना है, फॉल्स हो तो मुझे उससे कुछ भी नहीं करवाना है। ट्रू हो तो मुझे काम करना है, फॉल्स हो तो कुछ नहीं। जैसे मैं बात करूं अगर एज वाले की ही, तो अगर 18 साल से ऊपर या 18 साल का है तो वोट करने देना है, वरना उसको कुछ नहीं बताना है, उसको मना भी नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। जस्ट कंडीशन कहाँ चेक हो रही है कि ट्रू है तब वोट करने देना है, वरना कुछ नहीं। उसी से ओवरकम करने के लिए हमारे पास आता है if else. इसमें हम लोग क्या करते हैं, दोनों चीजें पर काम कर सकते हैं।
ट्रू हो तो भी आप कुछ काम करवा सकते हो, फॉल्स हो तब भी आप कुछ काम करवा सकते हो। यानी ट्रू हो तो आपने उसको वोट करने दिया, ओके, फॉल्स हो तो आप उसको मना भी कर सकते हो कि नहीं आप वोट नहीं कर सकते। तो ये दोनों चीजें। और तीसरी कंडीशन क्या है, तीसरी जो चीज है वो है if else if. If else if में क्या होता है, if else if में आप चेक करते हो कि जो बंदा है क्या वो 18 साल का है या उससे ऊपर है, तो वो वोट कर सकता है, वरना वो नहीं कर सकता। पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या कहती है, 18 साल का है, ठीक है, लेकिन वो 65 से भी नीचे होना चाहिए या 70 से भी नीचे होना चाहिए। मतलब जो वोटिंग की एज है उसके अकॉर्डिंग हम अपनी रेंज रख सकते हैं कि वो 18 साल से बड़ा हो। फिर बाद में चेक कर सकते हैं कि 18 साल से बड़ा है लेकिन 70 या 75 से तो छोटा है कि नहीं, 65 से तो छोटा है कि नहीं, अगर है तब उसको वोट करने देना। तो एल्स इफ मतलब इफ ये काम होगा, एल्स में फिर से इफ लग जाता है, एल्स में हम फिर से कंडीशन चेक करते हैं। तो कंडीशन अगर ट्रू होती है तब तो ठीक है, फॉल्स होती है तो आप एक और कंडीशन चेक कर लेते हो। तो फॉल्स के केस में हम क्या करेंगे, एक और कंडीशन चेक कर सकते हैं। मतलब अगर वो बंदा 18 साल से छोटा है या 18 साल के इक्वल नहीं है तो वो कितना छोटा है ये भी आप चेक कर सकते हो कि उसकी अभी एज कितनी है, इसके अकॉर्डिंग आप बेसिस पे लगा सकते हो। तो एल्स इफ क्या काम करेगा, इफ के बाद कंडीशन फॉल्स होने पर फिर से कंडीशन चेक करवाएगा। कौन करवाएगा, एल्स इफ चेक करवाएगा। यहाँ पर आपके सामने सिंटेक्स लिखे हुए हैं तो आप सिंटेक्स देख सकते हो। ये मेरे कंडीशनल स्टेटमेंट के इफ के और if else के सिंटेक्स है। तो इफ में क्या होता है, इफ और कंडीशन। कंडीशंस में आपको वो चीजें पास करनी होती है जो ट्रू या फॉल्स दे। जैसे रिलेशनल ऑपरेटर्स हैं आपके, वो ट्रू या फॉल्स देते हैं। कंपैरिजन ऑपरेटर्स और आपके जो असाइनमेंट ऑपरेटर्स हैं जो ट्रू या फॉल्स देते हैं, जो चेक करवाते हैं, वो चीजें आपको यहाँ पास करनी होती है ताकि आपकी कंडीशन ट्रू या फॉल्स हो सके और उसके अकॉर्डिंग जजमेंट हो सके। तो इफ ट्रू देन ये एग्जीक्यूट हो जाएगा और एल्स की कोई बात नहीं है यहाँ पर, मतलब फॉल्स है तो कोई नहीं। और यहाँ पर दोनों कंडीशन है, अगर ट्रू होता है तब भी और फॉल्स होता है तब भी। अगर ट्रू होता है तो ब्लॉक लिखेंगे हम लोग कि इसके बीच में ये काम करवाना है, फॉल्स होता है तो हम लिखेंगे कि ये काम कराना है। ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रैक्टिकली समझाऊंगा। और एट द एंड हमारे पास है एल्स इफ का ब्लॉक, यानी एक कंडीशन ट्रू हुई तो ठीक है ये काम हो गया, वो कंडीशन फॉल्स होती है तो एक और कंडीशन चेक करेंगे और वो भी कंडीशन फॉल्स होती है तो उसके नीचे एक और एक और टास्क हम लोग परफॉर्म करवा सकते हैं। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले एक कंडीशन चेक होगी, ठीक है चलो ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो एल्स में आ जाएगा, एल्स में आएगा तो एक और कंडीशन मिल जाएगी उसको, ये भी कंडीशन ट्रू होती है तो इसी ब्लॉक में रहेगा, वरना और नीचे वाले ब्लॉक में आ जाएगा। तो तीन ब्लॉक्स है अपने पास, first block, second block, third block. First में कब जाता है, जब पहला इफ ट्रू होता है। सेकंड में कब जाता है, जब पहला इफ फॉल्स होता है और दूसरा इफ ट्रू होता है, तब उस केस में किसमें जाएगा, सेकंड में जाएगा। और दूसरा इफ भी फॉल्स हो जाता है तो सबसे लास्ट वाले ब्लॉक में आ जाता है। सो आई होप गाइस आपको कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ईजी सा टॉपिक है। That's it for this video. Thank you so much for watching.